आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वेजिटेबल चिली मिली की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए पनीर, लाल साबुत मिर्च, साथ ही लाल मिर्च पाउडर, जीरा, सिनेमन स्टिक्स, गार्लिक, खड़ा धनिया, मटर, लौंग, मेलन सीड, स्टार फूल, छोटी और बड़ी इलायची और कटे हुए बीन्स, कैबेज, कटे हुए कैप्सिकम, साथ ही कैरेट और कुछ प्याज के डाइसेस।
एक पैन लेंगे और उसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाल करके अच्छे से गरम कर लेंगे। सबसे पहले ऑयल में तेज पत्ता डालेंगे, फिर वन टेबल स्पून जीरा डालेंगे।
दो स्टार फूल, चार से पाँच छोटी इलायची, साथ ही वन टेबल स्पून खड़ा धनिया डाल करके इसको सौटे कर लेंगे। साथ ही अदरक का एक बड़ा टुकड़ा लेकर उसको लच्छे की तरह कट कर लिया है और पाँच से आठ लहसुन की कलियाँ डाली हैं। अब खड़ी लाल मिर्च डालेंगे जो कि मैंने दो ली हैं, साथ ही तीन से चार लौंग ली हैं, इसको भी डाल करके हम सौटे कर लेंगे। उसके बाद दो बड़े प्याज को रफली चॉप करके कढ़ाई में डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून मगज लिया है, मेलन सीड लिया है और पंद्रह से बीस काजू लेके कढ़ाई में डाल के आपस में मिला देंगे। अब दो छोटे टुकड़े दालचीनी और बड़ी इलायची के भी दो छोटे टुकड़े लेने हैं और एक मिनट तक पकाएँगे। फिर इसमें दो बड़े टमाटर रफली चॉप करेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। थोड़ी देर इसको चलाएँगे और उसके बाद एक से दो मिनट ढककर रख देंगे जब तक कि टमाटर पक ना जाए। टमाटर पकने के बाद एक दूसरे बाउल में इसको निकाल लेंगे और ठंडा होने रख देंगे। जब तक ये हमारा मिश्रण ठंडा होता है, हम वापस से वही कढ़ाई को गैस पर रखेंगे। फिर इसमें हाफ टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। अब चार छोटे टुकड़े बटर डाल देंगे और बटर को मेल्ट करने के बाद यहाँ पर 10 से 12 हरी मिर्च डालेंगे। साथ ही कट की हुई बीन्स डालेंगे। जैसा कि आपको पता है सब्जी का नाम ही चिली मिली है, तो आप अपने स्वाद के अनुसार हरी मिर्च और भी बढ़ा या कम कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने कैरेट डाला है, कैबेज डाला है और कैप्सिकम डाला है। इन सबको डालने के बाद अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद बॉईल की हुई वन कप मटर भी इसमें ऐड कर दें। साथ ही वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर डाल करके मिलाएँ और स्वाद अनुसार नमक डालें। यहाँ पर नमक का यूज़ मैंने तीन बार किया है, इसीलिए ध्यान रहे कि थोड़ा थोड़ा ही डालें और हल्दी डाल करके इसको ढक दें। अब करीब एक बाउल पनीर को कट करके कढ़ाई में डाल दें और मिलाते रहें। मिलाने के बाद दो तीन मिनट तक फिर से ढक दें। जब तक सब्जियाँ पकती हैं, मिक्सचर भी ठंडा हो गया है। इस मिक्सचर को मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे और बिल्कुल बारीक पीस करके इसका पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर हमको तेज़ पत्ता निकाल देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ग्रेवी बनकर तैयार है। अब पेस्ट में थोड़ा सा पानी डाल करके पूरा पेस्ट सब्जियों पर डाल देंगे और अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट पकने देंगे। जब इसमें बॉईल आ जाए तो थोड़ा सा नमक इसमें डाल करके वापस से इसको ढक देंगे। यहाँ पर सब्जी को दो से तीन मिनट तक पकने को छोड़ देंगे, जिससे कि सारी ग्रेवी और मसाले आपस में मिल जाएँ। पकने के बाद इसमें कटा हुआ धनिया डाल करके वापस से मिक्स कर लेंगे। सब्जी का कलर और टेक्सचर इतना अच्छा आया है, साथ ही उतनी ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप भी सब्जी को बना कर के ट्राई कीजिए और टेस्ट कीजिए। साथ ही इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब थोड़ा सा धनिया और दो तीन स्लिट की हुई ग्रीन चिली डाल करके सर्व कीजिए। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। Thanks for watching.